जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर hindi sahitya के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। भाषा भूषण के रचनाकार कौन है? आंसर अगर आपसे बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं और आपको आखिरी में बताना है कि कितने क्वेश्चन आपसे यहाँ पर सही बने हैं। तो भाषा भूषण के रचनाकार पूछा है आपसे, तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि जसवंत सिंह। जसवंत सिंह आपका यहाँ पर सही आंसर है। महाराज जसवंत सिंह कृत भाषा भूषण अलंकार विवेचन संबंधी ग्रंथ माना जाता है। इसमें 212 छंद हैं। प्रारंभ में 10 दोहों में भूमिका है और शेष 202 छंदों में 116 अलंकारों का विवेचन हुआ है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा है 212, भाषा भूषण के रचयिता कौन है? जसवंत सिंह। ये क्वेश्चन आपका डबल हो गया है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका 213 क्या पूछा है, इनमें से कौन सा ग्रंथ है चंद्रालोक की छाया है? चंद्रालोक की छाया है। क्वेश्चन नंबर आपको 213 का सही आंसर बताना है, वह ग्रंथ कौन सा है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 213 का सी राइट आंसर है भाषा भूषण। भाषा भूषण आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, भाषा भूषण आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 214 पूछा है, तुलसी आधुनिक वातायन से पुस्तक के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर 214 है, बताइए। 214 का सही आंसर बताना है। तुलसी आधुनिक वातायन से पुस्तक के लेखक पूछा है तो आपका राइट आंसर है रमेश कुंतल मेघ आपका सही आंसर होगा। रमेश कुंतल मेघ आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही आंसर बताया है। और अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, तो क्वेश्चन नंबर आपका 215 पूछा, अरस्तु का काव्यशास्त्र किसकी रचना है? बाबू गुलाब राय, डॉक्टर नगेंद्र, डॉक्टर नामवर सिंह या रामचंद्र शुक्ल। तो 215 का सही आंसर क्या होगा बताइए। 215 का राइट आंसर बताना है। तो आपका अरस्तु का काव्यशास्त्र किसकी रचना है? डॉक्टर नगेंद्र आपका सही आंसर होगा। डॉक्टर नगेंद्र आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर बताया है। अरस्तु का काव्यशास्त्र उन्नीस सौ सत्तावन में डॉक्टर नगेंद्र द्वारा लिखा गया है और इसकी मौलिक तथा संपादित 50 पुस्तकें हैं। मौलिक ग्रंथों में सुमित्रा नंदन पंत ने और यहाँ पर देखिए सुमित्रा नंदन पंत, साकेत एक अध्ययन, आधुनिक हिंदी नाटक, विचार और वेचन, ये जो है इतने बहुत सारे यहाँ पर मौलिक ग्रंथों में हैं। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है यहाँ पर, तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है आपका, देख लेते हैं यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है आपका अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 216 है, नई समीक्षा नए संदर्भ किसकी आलोचना कृति है? देखिए याद रखिए सबसे पहले तो ये आलोचना कृति, अगर विधा में पूछा जाता तो आलोचना कृति है और इस किसकी है ये पूछा है आपसे यहाँ पर, तो नई समीक्षा नए संदर्भ डॉक्टर नगेंद्र आपका सही आंसर है, इनकी ये कृति मानी जाती है।
क्वेश्चन नंबर आपसे 217 पूछा है, आप्रवासी की यात्राएं नामक कृति के रचनाकार कौन है? इसके रचनाकार आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 217 का राइट आंसर आपको यहाँ पर बताना है और आपका सही आंसर विकल्प नंबर एक डॉक्टर नगेंद्र। डॉक्टर नगेंद्र आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। आप्रवासी की यात्राएं डॉक्टर नगेंद्र की रचना है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा, सुमित्रा नंदन पंत नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर 218, 218 का सही आंसर बताना है। सुमित्रा नंदन पंत ग्रंथ है और इसके लेखक जो हैं वह डॉक्टर नगेंद्र हैं। कौन है? डॉक्टर नगेंद्र सुमित्रा नंदन पंत ग्रंथ के लेखक। और अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, देखिए क्वेश्चन नंबर 19 पूछा गया है। यहाँ पर ये आपसे कथन पूछा गया, बहुत बड़ा कथन पूछा है, देख लेते हैं। यदि कहा जाए कि शब्द सागर की उपयोगिता और सर्वांग पूर्णता का श्रेय रामचंद्र शुक्ल को प्राप्त है तो इसमें कोई अन्योक्ति न होगी। इस एक प्रकार से यह उन्हीं के परिश्रम, विद्वता और विचारशीलता का फल है। कोश ने दिल्ली सॉरी कोश ने शुक्ल जी को बनाया और शुक्ल जी ने कोश को। एक प्रवर्तक लेखक रामचंद्र शुक्ल तथा प्रसिद्ध कृति शब्द सागर के संबंध में यह मूल्य परख कथन जो है किसका है? राइट आंसर है आपका यहाँ पर क्या होगा, तो आपका सही आंसर ये जो कथन है मूल्य परक कथन किस साहित्यकार का है, तो बाबू श्याम सुंदर दास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। बाबू श्याम सुंदर दास आपका राइट आंसर है। बाबू श्याम सुंदर दास ने हिंदी शब्द सागर की 31 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को प्रकाशित भूमिका में लिखा है। इस कोर्स के प्रारंभ से लेकर अंत तक रामचंद्र शुक्ल का संबंध रहा है। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है आपसे, देखिए दूसरी परंपरा की खोज किस विधा की रचना है? क्वेश्चन नंबर 220 बताइए क्या है इसका राइट आंसर। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि आलोचना आपका सही आंसर है। आलोचना राइट आंसर है, बिल्कुल सही। दूसरी परंपरा की खोज उन्नीस सौ बयासी आलोचना विधा की रचना है। इसके लेखक पूछा जाता तो नामवर सिंह इसके लेखक माने जाते हैं। डॉक्टर नामवर सिंह की पुस्तक दूसरी परंपरा की खोज किस पर केंद्रित है? किस पर केंद्रित? हजारी प्रसाद द्विवेदी, जगदीश गुप्त, जयशंकर प्रसाद या प्रेमचंद्र? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 221 का विकल्प नंबर एक हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। दूसरी परंपरा की खोज के लेखक कौन है? तो अब भी पढ़ा कि दूसरी परंपरा की खोज के लेखक माने जाते हैं नामवर सिंह। कौन माने जाते हैं? नामवर सिंह। तो विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 223 पूछा है आपसे कि निम्नांकित में से किस कृति के लेखक नामवर सिंह हैं? तो दूसरी परंपरा की खोज, ये क्वेश्चन जो है पूछा गया। इसी प्रकार अलग अलग जो क्वेश्चन है घुमा फिरा कर वही क्वेश्चन पूछा गया, मगर ये जो है ये टीजीटी 2005 में पूछा गया था। तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। और अगला क्वेश्चन क्या है, तो क्वेश्चन नंबर 224 से आपसे यहाँ पर कविता के नए प्रतिमान के लेखक कौन है?
कविता के नए प्रतिमान के लेखक कौन है? तो आपका राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 224 का राइट आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, डॉक्टर नामवर सिंह आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 225 क्या पूछा गया है? तो यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 225 आपका ये रहा, देखिए डॉक्टर नामवर सिंह का कथन इनमें से किस पुस्तक के लिए है कि पूर्ववर्ती व्यक्तिवादी इतिहास प्रणाली के स्थान पर सामाजिक अथवा जातीय ऐतिहासिक प्रणाली का आरंभ करने वाली यह पहली हिंदी पुस्तक है। तो यह कथन किस पुस्तक के लिए है? डॉक्टर नामवर सिंह का यह कथन है तो किस पुस्तक के लिए? hindi sahitya की भूमिका के लिए ये कथन है। किसका है? डॉक्टर नामवर सिंह का, नामवर सिंह का ये कथन है। अगला क्वेश्चन क्या है तो देख लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 226 है, प्रगतिवाद किसकी कृति है? प्रगतिवाद किसकी कृति मानी जाती है? 226 का सही आंसर बताना है तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका शिवदान सिंह चौहान। शिवदान सिंह चौहान आपका विकल्प नंबर ए यहाँ पर सही आंसर है। प्रगतिवाद एवं साहित्य की समस्याएं जो है शिवदान सिंह चौहान की रचनाएं मानी जाती हैं। क्वेश्चन नंबर आपका 227 पूछा है, निम्नलिखित में से किसने hindi sahitya का इतिहास नहीं लिखा? देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो नहीं किसने नहीं लिखा hindi sahitya का इतिहास है? तो आपका राइट आंसर है जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2017 में पूछा था और लक्ष्मी सागर, डॉक्टर लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय आपका यहाँ पर सही आंसर है। ये जो डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने hindi sahitya का आलोचनात्मक इतिहास लिखा है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने hindi sahitya की भूमिका, hindi sahitya का आदिकाल, hindi sahitya का उद्भव और विकास, ये जो है किसने लिखा? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। डॉक्टर नगेंद्र ने hindi sahitya का इतिहास लिखा है, जबकि लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने hindi sahitya का इतिहास नहीं लिखा है। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 228 से इसका आंसर दिख गया है बिल्कुल। hindi sahitya का इतिहास दर्शन के लेखक कौन है? hindi sahitya का इतिहास दर्शन के लेखक पूछा है तो नलिन विलोचन शर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। डॉक्टर नलिन विलोचन शर्मा इसके लेखक माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनतीस है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ के लेखक रामविलास शर्मा हैं? वह ग्रंथ आपको बताना है, कौन सा वह ग्रंथ है जिसके लेखक कौन है? रामविलास शर्मा हैं। तो दो सौ उनतीस का सही आंसर है आपका सी, यानी कि भारत में अंग्रेजी राज और मार्क्सवाद आपका सही आंसर होगा। तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। सी जिन्होंने बताया है उनका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका 230 पूछा है यहाँ पर, निराला की साहित्य साधना आलोचनात्मक कृति के जो कितने भाग हैं? निराला की साहित्य साधना आलोचना कृति के कितने भाग हैं? दो, एक, तीन, चार। तो क्वेश्चन नंबर 230 है और आपका सही आंसर है 230 का विकल्प नंबर सी, यानी कि तीन भाग हैं इसकी। कितने भाग हैं? तीन भाग हैं। तो बिल्कुल सही राइट आंसर यहाँ पर विकल्प नंबर सी। क्वेश्चन नंबर 231 है, इनमें से किस ग्रंथ के लेखक रामविलास शर्मा हैं? वह ग्रंथ आपको बताना है, कौन सा वह ग्रंथ है बताइए।
कौन सा ग्रंथ है जिसके लेखक कौन है? रामविलास शर्मा। राइट आंसर है भारत में अंग्रेजी राज और मार्क्सवाद, इस ग्रंथ के लेखक माने जाते हैं रामविलास शर्मा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 232 क्या पूछा है, तो 232वां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है आपका, क्या दिया गया है देख लेते हैं। देखिए, हिंदी निम्नलिखित में से किस कृति के लेखक रामविलास शर्मा हैं, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, तो वह कौन सी कृति है जिसके लेखक रामविलास शर्मा है, तो आपका सही आंसर भाषा और समाज आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 233 क्या पूछा है, महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण के लेखक कौन है? महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण के लेखक पूछा है रामविलास शर्मा है, डॉक्टर नगेंद्र हैं, रामबार नामवर सिंह हैं या नंदुलारे वाजपेयी हैं। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर 233 और राइट आंसर है विकल्प नंबर एक रामविलास शर्मा आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। बिल्कुल सही राइट आंसर बताया है। क्वेश्चन नंबर 234 है महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण कृति के लेखक, ये क्वेश्चन आपका फिर से डबल हो गया है यहाँ पर, बिल्कुल रामविलास शर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका 235 है भारतेंदु युग और हिंदी भाषा की विकास परंपरा के लेखक कौन है? डॉक्टर नामवर सिंह, विजय देव नारायण शाही, लक्ष्मीकांत वर्मा, रामविलास शर्मा। 235 और इसका सही आंसर है विकल्प नंबर डी रामविलास शर्मा आपका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही विकल्प नंबर डी जिन्होंने बताया है कि भारतेंदु युग और हिंदी भाषा की विकास परंपरा के लेखक रामविलास शर्मा है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर आपका। क्वेश्चन नंबर 236 है निम्नांकित में से किस ग्रंथ के लेखक रामविलास शर्मा नहीं है? नहीं है पूछा, देखिए यहाँ पर नहीं है तो बताइए भाई कौन सा ग्रंथ है जिसके लेखक रामविलास शर्मा नहीं है, तो क्वेश्चन नंबर 236 है और आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा, डी राइट आंसर होगा, कविता के नए प्रतिमान। इसके लेखक नहीं माने जाते हैं, नामवर से हैं। कविता के नए प्रतिमान याद रखिए, और कविता के नए प्रतिमान इसके लेखक जो रामविलास शर्मा है ये नहीं माने जाते हैं, नामवर से माने जाते हैं। क्वेश्चन आपका अगला क्या पूछा गया है, तो यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन नंबर दो सौ सैंतीसवां क्वेश्चन, भारतीय साहित्य की भूमिका के लेखक कौन है? दो सौ सैंतीस का आंसर भारतीय साहित्य की भूमिका के लेखक दूधनाथ सिंह हैं, रामविलास शर्मा हैं, रामदरस मिश्र हैं, उपरोक्त में से कोई नहीं। दो सौ सैंतीस का सही आंसर बताना है, तो दो सौ सैंतीस का सही आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह होगा आपका राइट आंसर सी, यानी कि रामविलास शर्मा आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। भारतीय साहित्य की भूमिका के लेखक रामविलास शर्मा माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 238 पूछा है आपसे, निम्नलिखित में से एक रचना पत्र साहित्य के अंतर्गत नहीं है, वह कौन सी रचना है? वह रचना आपको यहाँ पर बताना है, बताइए।
पत्र साहित्य के अंतर्गत नहीं है वह रचना, तो आपका यहाँ पर दो सौ अड़तीस का राइट आंसर है एक, यानी कि मेरा संधि पत्र। मेरा संधि पत्र आपका सही आंसर है। पांडवेचन शर्मा उग्र द्वारा संपादित फाइल प्रोफाइल और फाइल प्रोफाइल एक इसकी है, पांडवेचन शर्मा उग्र द्वारा संपादित है। और जीवन प्रकाश जोशी द्वारा बच्चन बच्चन पत्रों में 1970 में हरिवंश बच्चन हरिवंश राय बच्चन द्वारा संपादित पंत के 200 पत्र बचपन के नाम, ये जो है किसकी, हरिवंश राय बच्चन द्वारा संपादित है। और पत्र साहित्य, पत्र साहित्य, पत्र साहित्य है ये कौन सी, पंत के 200 पत्र बच्चन के नाम। जबकि मेरे संधि पत्र ये जो है सूर्यबाला सूर्यबाला द्वारा लिखित उपन्यास माना जाता है। तो ये आपको याद रखना है, पत्र साहित्य के अंतर्गत नहीं आता है, तो मेरे संधि पत्र आपका सही आंसर है, ये उपन्यास माना जाता है। दो सौ उनतालीसवां क्वेश्चन आपसे यहाँ पर क्या पूछा है, तो यहाँ पर देख लेते हैं। दो सौ उनतालीसवां क्वेश्चन आपका ये रहा। देखिए, चिट्ठियाँ हो तो हर कोई बाँचे, किसके पात्रों का संग्रह है, किसके पत्रों का संग्रह है। चिट्ठियां हो तो हर कोई बाँचे, किसके पत्रों का संग्रह है। तो क्वेश्चन नंबर दो सौ उनतालीस का सही आंसर है फणेश्वर फणेश्वर नाथ रेणु आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 240 पूछा है, चिट्ठियां हो तो हर कोई बाँचे, इसमें जो है फणेश्वर नाथ रेणु का ये जो है संग्रह माना जाता है, पत्रों का संग्रह ये किसका है, फणेश्वर नाथ रेणु, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर यहाँ पर है। ये क्वेश्चन डबल हो गया है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं और सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।